हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे CLASS 5 की EVS का chapter number 12 ourlifesupports का आगे का पार्ट। हमने आधा चैप्टर पढ़ लिया है, आधे से कम ही पढ़ा है। अब हम पढ़ेंगे लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर। तो लेयर्स कितनी होती हैं? टोटल 5 लेयर्स होती हैं। और जब हमने कल वीडियो बनाई थी उसमें आपको समझाया था कि किस तरीके से ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही है और वो किस तरीके से नुकसान पहुंचा रही है। ठीक है, हमें स्किन डिजीज़ हो रही हैं, स्किन कैंसर हो रहे हैं, वो किस वजह से हो रहे हैं, क्योंकि ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही है। तो हमने बहुत डिटेल में स्टडी किया था। अब हम पढ़ते हैं कितनी लेयर्स हैं और एटमॉस्फेयर में, और कौन सी लेयर किस तरीके से यूज़फुल है, कौन सी लेयर का क्या काम है। जो ट्रोपोस्फेयर होती है ये फर्स्ट लेयर होती है अर्थ सरफेस से, मगर जैसे कि आप चाहो यहाँ से अगर आप देखोगे तो फर्स्ट लेयर जो होगी आपकी वो होगी ट्रोपोस्फेयर की, उसके बाद stratosphere, then mesosphere, then thermosphere, then exosphere. ठीक है, तो ट्रोपोस्फेयर फर्स्ट लेयर है अर्थ सरफेस के ऊपर। Changes in the weather occur in this layer. ठीक है, जितने भी चेंजेस हो रहे हैं वेदर में वो इस लेयर में होते हैं। स्ट्रेटोस्फेयर कौन सी होती है? सेकेंड लेयर। ठीक है, सेकंड और स्ट्रेटोस दोनों एस से है तो याद रखना। ठीक है, तो सेकंड लेयर है हमारी स्ट्रेटोस्फेयर, यहाँ पर ज़्यादातर एरोप्लेन्स वगैरह सब उड़ते हैं यहाँ पर। ओजोन केस क्या होती है, यहाँ पर प्रेजेंट होती है इस लेयर में। तो ozone absorbs harmful ultraviolet rays from the sun. Ozone क्या करती है, जितनी भी हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं, यूवी रेज होती हैं सन से, उनको क्या करती है, ये एब्जॉर्ब कर लेती है, क्योंकि यूवी रेज जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती हैं और हम लोगों को स्किन कैंसर में और स्किन डिजीज़ में बहुत आ, मतलब लोगों को स्किन डिजीज़ और स्किन कैंसर हो जाता है अगर ये रेज़ आप तक पहुंच जाए। ठीक है, तो मीजोस्फेयर क्या होती है, ये थर्ड लेयर होती है। मीटेरॉइड्स और the small rocks moving about in space burn out in this layer. आपने मीटेरॉइड्स पढ़ा होगा फोर्थ क्लास में भी और फिफ्थ में भी आपने पढ़ा होगा। तो इसमें क्या है कि इस लेयर में आपको क्या है, मीजोस्फेयर में, में मीटेरॉइड्स मिलते हैं जो कि, और कुछ रॉक्स के पार्टिकल्स मिलते हैं जो कि यहाँ पर बर्न आउट हो जाते हैं और इसी वजह से वो सरफेस पर नहीं पहुँच पाते हैं अर्थ की। थर्मोस्फेयर हमारी चौथी लेयर है जहाँ पर स्पेस शटल्स मूव करते हैं। ठीक है, एग्जॉस्फेयर फिफ्थ लेयर है एटमॉस्फेयर की। हमने पांचों लेयर पढ़ ली है। फर्स्ट लेयर में तो आपके वेदर जो चेंज होंगे उसका इफेक्ट ट्रोपोस्फेयर करवाता है। स्ट्रेटोस्फेयर में आप क्या कर रहे हो, आपके एरोप्लेन्स वगैरह, एयरक्राफ्ट वगैरह उड़ रहे हैं। मीजोस्फेयर में आपका क्या हो रहा है, मीटियोरॉइड्स हैं। ठीक है, मीजोफे मीजोस्फेयर एंड मीटियोरॉइड्स, एम एम से याद रखना। थर्मोस्फेयर में क्या हो जाएगा आपका स्पेस शटल। ठीक है, स्पेस से रिलेटेड जितने भी है वो थर्म थर्मोस्फेयर में। Then exosphere आपका क्या है, फिफ्थ वन है। अब कंपोजिशन क्या है, एयर की कंपोजिशन। ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, इसको रट लेना।
ऑक्सीजन जो होती है हमारे एटमॉस्फेयर में 21% होती है और नाइट्रोजन जो होती है 78% होती है। और 1% कौन सी गैसेज होती हैं? अदर गैसेज, जिसमें आपकी आर्गन, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह आ जाती हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। आप देखो ऑक्सीजन हम रेगुलर इनहेल करते हैं, उसकी वैल्यू कितनी है? सिर्फ और सिर्फ 21%, और नाइट्रोजन की वैल्यू कितनी है? 78%, ठीक है। ज़्यादातर जब ये एम सी क्यूज़ में आता है तो लोग, अ, उल्टा कर देते हैं इसको, क्योंकि बहुत कंफ्यूजिंग करके वो जो ऑप्शंस देते हैं बहुत कंफ्यूज करके देते हैं और बच्चे उसमें बहुत जल्दी कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। It also contains water vapor, dust and smoke. The percentage of dust, smoke and water vapor in the air may vary according to the environment. अब क्या होता है कि ये जो कंपोजिशन है एयर की, इसमें वाटर वेपर्स भी होते हैं, डस्ट भी होता है, स्मोक भी होता है। तो जो परसेंटेज होती है डस्ट की, स्मोक की, जैसे कि अभी, अ, लास्ट ईयर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हुआ था, तो इसमें क्या हुआ था कि जो आपका परसेंटेज था वो चेंज हो जा, हो गया था, क्योंकि जब आपकी स्मोक ज़्यादा होगा और डस्ट ज़्यादा होगा तो परसेंटेज जो होगा इसका चेंज हो जाएगा। तो इसी वजह से जो एनवायरनमेंट है उस पर इफ़ेक्ट पड़ता है, उसी के अकॉर्डिंग सारा एनवायरनमेंट पे इफ़ेक्ट पड़ता है। Oxygen, the most important gas for the survival of living being is oxygen. हम सभी को ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और बर्निंग के लिए भी, कोई चीज़ जलाना हो ठंड में, जैसे हम आग जलाते हैं तो उसमें भी ऑक्सीजन का ये बहुत बड़ी आवश्यकता है, मतलब ऑक्सीजन होना चाहिए तभी आग जलेगी, अदरवाइज़ नहीं जलेगी। Nitrogen, living beings do not use nitrogen directly from the air. जितने भी लिविंग बींग्स होते हैं, जैसे कि हम लोग हैं, हम डायरेक्टली यूज़ नहीं करते हैं नाइट्रोजन को एयर से। प्लांट्स लेते हैं नाइट्रोजन को बैक्टीरिया के थ्रू, ठीक है। अब आपको ये पता होना चाहिए कि नाइट्रोजीनियस बैक्टीरिया होता है सॉइल के अंदर, जो कि उसको हेल्प करता है कि नाइट्रोजन उस तक पहुंच जाए, ठीक है। नाइट्रोजन क्या होता है, उसके थ्रू, नाइट्रोजीनियस बैक्टीरिया के थ्रू सॉइल में ऐड हो जाता है by using chemical fertilizers. Chemical fertilizers के थ्रू वो जो बैक्टीरिया है वो उसमें, अ, ऐड हो जाता है। तो एनिमल्स को ये जो नाइट्रोजन है कहाँ से मिलती है, प्लांट से मिलती है, मीट और फिश से मिलती है, ठीक है। एनिमल्स में हम लोग भी आते हैं, ठीक है। अगर हम मीट खा रहे हैं, फ़िश खा रहे हैं, तो हमें ये सब चीज़ें कहाँ से मिल रही है, हमें ये सब चीज़ें नाइट्रोजन जो है हमें प्लांट से ही मिल रही है, क्योंकि प्लांट्स कौन खाता है, एनिमल्स खाते हैं, ठीक है। गाय, बकरी, ये सब कौन खाता है, एनिमल्स क्या खाते हैं, ग्रास खाते हैं। तो और फिर ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, इन एनिमल्स को खाते हैं। तो इस तरीके से ह्यूमंस तक नाइट्रोजन ऐसे पहुंचता है, डायरेक्टली नहीं पहुंचता है। Carbon dioxide is an important gas for plants. Carbon dioxide बहुत इंपॉर्टेंट गैस है प्लांट की। क्यों? क्योंकि खाना जो बनता है पेड़ों का वो कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प से ही बनता है और उसमें वाटर और सनलाइट एक मेन रोल प्ले करते हैं। इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, photosynthesis.
अदर गैसेस कौन कौन सी होती हैं? Hydrogen, ozone, helium, neon, argon and krypton, जो कि एयर में भी प्रेजेंट होती हैं। ठीक है, जो अदर वन गैसेस का हमने यहाँ पे पढ़ा था ना, ये अदर वन गैसेस, ये यहाँ पर ये सारी गैसेस प्रेजेंट होती हैं। You must have seen glowing and colorful neon electric lights. Argon is also used to produce the colorful glow in glass tubes. आपने देखा होगा कि जो, जब आप लाइट बंद कर देते हो और उसके बाद भी उसमें एक ग्लो रहता है, कोई चीज़ आपको दिखती रहती है, तो वो किस वजह से होती है? वो होती है आर्गन की वजह से। आर्गन उसमें प्रेजेंट होता है, इस वजह से वो बाद में भी चमकती हुई हमें नज़र आती है। Water vapour is formed because of the evaporation of water from the surface of water bodies like seas, rivers and lakes. Water vapour क्या होता है? वाटर वेपर का मतलब पहले आपको बता दूं। वाटर वेपर का मतलब होता है, जैसे आपने देखा होगा घर में पानी उबलता है तो उसकी जो भाप बनती है वो होता है वाटर वेपर, जो भाप बन के ऊपर जाती है। ठीक है, इवापोरेशन उसी को कहते हैं कि वाटर जो है वो इवापोरेट होकर भाप बन के ऊपर जा रहा है, सरफेस जा मतलब ऊपर जा रहा है, और ऊपर फिर वहाँ पर क्या होता है, कंडेंसेशन का प्रोसेस होता है और फिर वापस वो पानी बारिश बन के नीचे गिरता है बादल से। ठीक है, अगर आपको ये बात समझ में ना आई हो तो आप जब देखा होगा कि मम्मा कभी भी पानी उबालती हैं तो उसके ऊपर ढक्कन ज़रूर लगाती हैं, और जब आप उस पानी को पकने के बाद ढक्कन हटाते हो तो देखते हो कि जो पानी की ड्रॉपलेट्स हैं उस ढक्कन के ऊपर आ जाती हैं। वो क्यों आती है? वो भाप जो उड़ रही है वो उस पानी वो उससे बाहर नहीं जा पा रही है, तो उस ढक्कन से लग जाती है, वो उस ढक्कन पे लगती रहती है और वो बाद में पानी बन के वापस उसी में गिर जाती है। तो सेम प्रोसेस क्या होता है, इवेपोरेशन और कंडेंसेशन का होता है कि पानी जो है वो भाप बन के ऊपर उड़ रहा है, ठीक है, इवापोरेट हो रहा है, ऊपर उड़ रहा है, ऊपर जाएगा बादलों में, वहाँ पे कंडेंसेशन होगा, कंडेंस हो जाएगा और फिर वहाँ से वापस बारिश बन के नीचे गिरेगा। ठीक है, Water vapour in the air can cause changes in the weather. It condenses to form clouds, rain, fog and snow. जैसे मैंने आपको बताया कि कंडेंसेशन का प्रोसेस हो जाएगा ऊपर जाके, तो क्या करेगा वो, उससे चेंजेस होते हैं वेदर में, हमारा जो वेदर है उसमें चेंजेस हो जाएंगे। कभी आपको ठंड भी लग सकती, मतलब ठंडा ठंडा मौसम हो जाएगा, हवाएं ठंडी ठंडी चलने लगेंगी और बारिश होने लगेगी, स्नोफॉल हो जाएगी, फॉग हो जाएगा, फॉग मीन्स धुंध होना। The amount of water vapour present in the air is called humidity. अब गर्मियों में आपने देखा होगा हम बहुत बोलते हैं ह्यूमिडिटी, अपने पेरेंट्स को आपने बोलते हुए देखा होगा बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो रही है, बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो रही है। ह्यूमिडिटी क्या होती है? जो वाटर वेपर का कंटेंट होता है आपकी एयर में वो ह्यूमिडिटी होता है। गर्मियों में बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी इसलिए कहते हैं क्योंकि जहाँ पर पानी ज़्यादा होता है, पानी वाला एरिया होता है, वहाँ पर ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो ह्यूमिडिटी से क्या होता है, जो चिपचिपापन रहता है बहुत ज़्यादा। ठीक है, when there is more water vapour we say that the air is humid. जब बहुत ज़्यादा वाटर वेपर होगा तो हम एयर को क्या कहेंगे, ह्यूमिड कहेंगे। Air is dry we say it has a low humidity. जब एयर ड्राई होगी जिसमें वाटर वेपर नहीं होगा तो उसमें लो ह्यूमिडिटी होगी।
और जब बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी होती है तो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, क्योंकि आपको कूलर के सामने बैठ के भी आपको सुकून नहीं मिलता है, ह्यूमिडिटी से बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है, ठीक है। ऐसे में हम क्या यूज़ करते हैं, हम एसी चलाना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। नाउ अब हम पढ़ते हैं properties of air. Let us read about the main properties of air. इसमें यहाँ पर एक एक्टिविटी दी हुई है, अगर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इन्होंने दो बलून्स लिए सेम साइज़ को और दोनों को ब्लो किया, मतलब फुलाया, और एक स्टिक के थ्रू उसको बांध दिया दोनों को। फिर उन्होंने क्या किया, एक बलून को फोड़ दिया, ठीक है। What happens when all the air escapes. अब उन्होंने पूछा है कि जब सारी हवा निकल जाएगी तो क्या होगा। The, the stick tilts towards the air filled balloon. What does this experiment show? कि जो स्टिक है वो एयर फिल्ड बलून जो है उसकी तरफ झुक जाएगी, तो इसका मतलब क्या हुआ? तो एयर क्या होता है, हमने इससे पहले चैप्टर में पढ़ा था सॉलिड लिक्विड गैस में कि एयर में क्या होती है, प्रेशर होती है, वो होता है, वेट होता है एयर में, ठीक है। Air has weight and air occupies space, ठीक है। ठीक, अब यहाँ पे थर्ड एक्टिविटी है, take some water in a glass tub. अच्छा, इस एक्टिविटी से पहले आप घर में एक एक्टिविटी करके देखना, अपना एक ग्लास लेना, एक बोल ले लेना, बोल में पहले गिलास उल्टा करके रखना और उसके उस बोल को फिर उसके बाद उसको फिल करना, ठीक है। ग्लास को उल्टा रखना है, उसके बाद उसको फिल करना है, ठीक है। और जो आप बोल लोगे उसको उसका बिल्कुल फ्लैट सरफेस होना चाहिए, ठीक है, कर्व नहीं होना चाहिए, क्योंकि कर्व होगा तो उसमें प्रेशर नहीं बन पाएगा, ठीक है, एयर बबल्स आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है, पहले खाली बोल लेना है, उसके अंदर क्या करना है, एक खाली गिलास उल्टा करके रख देना है। उसके बाद उस बोल को आपको क्या करना है, हाफ फिल्ड कर देना है, जैसे कि आप ये देख रहे हो कंटेनर को हाफ फिल्ड, ठीक है। जब आप इस ग्लास को उठाना चाहोगे तो आपको काफ़ी प्रेशर लगाना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा ना, काफ़ी प्रेशर लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर हवा भर गई है, क्योंकि आपने पहले ग्लास रखा था, ठीक है, तो उसके अंदर पानी नहीं है, वहाँ पर क्या है, हवा है। जैसे ही आप ग्लास बाहर निकालोगे टक से आवाज़ आएगी और जो पानी है, पानी का लेवल एक हो जाएगा, ठीक है। और फिर आप दोबारा से अगर ग्लास को डालना चाहोगे तो वो ग्लास इस तरीके से फ्लोट करेगा, ठीक है। Air exerts pressure, air pressure exert करता है, मतलब प्रेशर देता है। सिंस एयर हैज़ वेट, जैसे कि आपको पता है कि एयर में वेट होता है, it presses downward, तो इस वजह से वो क्या होता है, वो डाउनवर्ड ही रहता है। अगर आप देखो, मैंने ये वाला एग्जांपल दिया है, वो जल्दी से आपको खींचना पड़ेगा तो बहुत प्रेशर लगाना पड़ेगा, अच्छी खासी मेहनत लग जाती है, क्योंकि उस पर नीचे पानी है, यहाँ पर ये पानी है और इसके ऊपर क्या हो गया है, इसमें एयर आ गई है, इसमें एयर आ गई है और एयर में क्या होता है, वेट होता है। The air pressure at sea level average is about one K G per square centimetre. जो एयर प्रेशर होता है सी लेवल का वो इतना होता है one K G per square centimetre.
We make use of air pressure in a doctor's syringe. Air pressure को आप डॉक्टर सिरिंज में देख सकते हैं for filling ink in a pen और sucking liquid through a straw. In all these cases first we force the air out, only then does the liquid starts flowing in. ये तो आपने देखा होगा कि जब आप कोई जूस पीते हो या फ्रूटी पीते हो आप टेट्रा पैक से, तो पहले आपको अच्छे खासी पहले मेहनत करनी पड़ती है। स्टार्टिंग में ना एकदम से नहीं आता है ना स्ट्रॉ में, तो आपको थोड़ा सा एकदम से पुश करना पड़ता है, एकदम से सक करना पड़ता है, तब वो आपके मुंह में आपकी जो फ्रूटी है वो आती है, ठीक है। तो क्या है, इस तरीके से जो एयर है वो एग्जर्ट्स करती है प्रेशर, ठीक है। तो यही इसी तरीके का एग्जाम्पल ये वाला दिया हुआ है, इसमें भी देखो इसी तरीके से ग्लास उठा के दिखा रहे हैं, इसी तरीके का एग्जाम्पल है जो मैंने आपको अभी दिखाया है। अब आपकी जो नेक्स्ट एक्टिविटी है वो है air exerts pressure, pressure in the downward direction. अब ये जो एक्सपेरिमेंट है ये एक बॉटल का है, आपको कुछ नहीं करना है, एक बॉटल को, अ, पूरा फिल कर लेना है पानी से और उसमें एक होल कर देना है और उसको सेलो टेप से उस होल को बंद कर देना है और फिर उसमें फुल करके बॉटल को पानी भरना है और उसका कैप भी लगा देना है। एक बार कैप उस सेलो टेप को हटाना है, एक बार लगाना है, इस तरीके से आपको देखना है कि किस तरीके से पानी जो है किस डायरेक्शन में जा रहा है। फिर लास्ट में आपको क्या करना है कि वो टेप भी हटा देनी है और उसकी जो बॉटल की कैप है उसको भी हटा देना है, ठीक है। और आपको बताना है कि प्रेशर किस तरह तरफ जा रहा है पानी का, ठीक है। ये एक्टिविटी आप अपने बच्चों से घर पर करवा सकते हैं। यहाँ पर ये वाली जो एक्टिविटी है इसमें ये बताया गया है कि आप एक बलून को, अ, ब्लो करो, उसको फुलाओ और एक टिन का बॉक्स लो, उसके अंदर उसको बलून को किसी तरह उसको अंदर फिट कर दो और उसकी जो, अ, ऊपर की नॉब है उसको बंद कर दो, बलून को बिल्कुल टाइटली उसको पैक कर दो, ठीक है। अब आप क्या करोगे, आप देखोगे कि बलून जो है उस जो टिन है, टिन के अंदर बलून है ना, बलून को फिट किया हमने तो वो टिन की पूरी स्पेस कवर कर लेगा और इजीली वो क्या करेगा, उसको लिफ्ट करने में हेल्प करेगा कि वो भी उसके साथ थोड़ा सा लिफ्ट अप हो जाएगा टिन जो है। तो हम ये बात बोल सकते हैं कि जो एयर है वो सब तरफ अपना प्रेशर डालती है सेम डायरेक्शन में, ठीक है। Water too supports life, water भी सपोर्ट करता है लाइफ को। Water is an important as air for our survival. Water भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि एयर है हमारी ज़िंदगी, ज़िंदगी में, क्योंकि हमें पानी पीने के लिए चाहिए, खाने के लिए चाहिए, नहाने के लिए चाहिए, हर चीज़ के लिए हमें पानी चाहिए। और प्लांट्स के लिए मेन इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो है प्लांट्स। प्लांट्स इंपॉर्टेंट क्यों हैं? क्योंकि अगर प्लांट्स नहीं होंगे तो हम भी नहीं होंगे। हमें प्लांट से ही क्या मिलती है, ऑक्सीजन मिलती है। और प्लांट्स ग्रो कैसे करते हैं? पानी जब हम उसमें डालते हैं, सनलाइट जब वो लेते हैं और उससे अपना फूड प्रिपेयर करते हैं, उसी तरीके से वो ग्रो करते हैं। क्योंकि जैसे हम लोगों को खाने की ज़रूरत होती है उसी तरीके से प्लांट्स को भी खाने की ज़रूरत होती है। तो प्लांट्स क्या करते हैं, अपना खाना कैसे बनाते हैं, वाटर की प्रेजेंस में, सनलाइट के प्रेजेंस में। तो क्या करते हैं, वो खाना बनाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड की प्रेजेंस में खाना बनाते हैं। तो वो प्लांट भी क्या हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया हमारे, और उनके लिए वाटर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। और हमें खाना बनाने में, नहाने में, कोई और काम करने में या फिर कंस्ट्रक्शन वर्क में, हर एक चीज़ में पानी की बहुत ज़रूरत है। तो अब आप ये बात देखो, अब पानी की कितनी ज़्यादा दिक्कत होने लगी है। आप अगर दिल्ली में रह रहे हो तो दिल्ली में देखो यहाँ पर पानी बिकता है, ठीक है। जो यहाँ पर गांव से लोग आते हैं वो देख के कहते हैं अरे पानी पीने का भी कोई बिकता है, लेकिन उन लोगों को ये नहीं पता कि यहाँ पर जो है पीने का पानी नॉर्मली यहाँ पर बिकता ही है। हम ये वाला पानी यूज़ नहीं कर सकते हैं, आरओ आपको यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि जो वाटर लेवल, ग्राउंड लेवल है, ग्राउंड लेवल वाटर है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, वो पीने लायक नहीं रहा है। तो हमें प्योर वाटर, नेचुरल वाटर कैसे हम लें, क्या करें हम, तो उसके लिए लोगों ने क्या किया, जो रेन वाटर था, रेन वाटर को कलेक्ट करना शुरू किया। ज़्यादातर ये जयपुर राजस्थान में होता है क्योंकि वो रेतीला स्थान है। तो वहाँ पर क्या करते हैं लोग, जो रेन वाटर होता है उसको भी कलेक्ट करके रखते हैं और उसमें क्या करते हैं, उसका जितना भी डर्ट है और इम्प्योरिटीज़ है उसको रिमूव करके उसको पीने में, नहाने में, अपने हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ में उसको यूज़ करते हैं और पीने के लिए भी अच्छे से उसको प्योरीफाई कर लेते हैं और उसको पी लेते हैं। इम्प्योरिटीज़ इन वाटर, वाटर में क्या क्या इम्प्योरिटीज़ हो सकती हैं और हम उनको कैसे निकाल सकते हैं। The water in wells and rivers is impure due to insoluble impurities which can be seen, soluble impurities which can not be seen. अब देखो इनसॉल्यूबल, सॉल्यूबल और डिजीज़ कॉजिंग जर्म्स, तीन तरह की इम्प्योरिटीज़ होती हैं। इनसॉल्यूबल, इनसॉल्यूबल, सॉल्यूबल मीन्स जो घुल जाए, इनसॉल्यूबल मीन्स जो ना घुले, ठीक है। जो हमें, जो नहीं घुलेगा वो दिख जाएगा और जो घुल जाएगा वो हमें दिखेगा ही नहीं, ठीक है। डिजीज़ कॉजिंग जर्म्स मतलब जिनसे हमें बीमारी हो सकती है, ठीक है। So you will see that some solids dissolve in water but others do not. When a solid dissolves in a liquid, a solution is formed. Which of the above solids dissolve in water to form a solution? अब आपने देखा होगा, आप आ, पानी के अंदर अगर चीनी घोलोगे तो वो घुल जाएगी, ठीक है, तो वो क्या हो गई आपकी, सॉल्यूबल हो गई। लेकिन अगर आप पानी के अंदर सैंड डालोगे, मिट्टी डालोगे, ठीक है, सैंड डालोगे, रेत डालोगे, तो क्या होगा, वो घुलेगा नहीं, वो दिखाई देगा, तो ये वो क्या हो गया, इनसॉल्यूबल। अब डिजीज़ कॉजिंग जर्म्स क्या होगा, डिजीज भाई तुम रेत डाल रहे हो पानी के अंदर तो डिजीज़ तो ऑलरेडी आ ही रहे हैं, उसके अंदर जर्म्स तो हैं ही, वो आप पी तो सकते नहीं हो, है ना। तो उसके लिए क्या करोगे आप, उस पानी को प्योरीफाई करने के लिए क्या करोगे, हम फिल्ट्रेशन मेथड यूज़ करते हैं। हम क्या करते हैं, एक फ़िल्टर पेपर आता है, उसके से हम क्या करेंगे, उस पानी को फ़िल्टर करेंगे, उसको प्योरीफाई करेंगे और फिर उसके बाद उसको पकाएंगे। बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, उसको करने के बाद हम उसको पीने लायक अपने लिए बनाएंगे। उस फिल्टर पेपर में क्या होता है, जितनी भी इम्प्योरिटीज़ होती हैं उस फिल्टर पेपर पर आ जाती हैं और नीचे जो है हमें इम्प्योर, सॉरी, प्योर वाटर मिल जाता है, ठीक है।
<clears throat> अब देखो यहाँ पर एक एक्टिविटी दी है कि आप एक टेस्ट ट्यूब को हाफ फिल करो और उसके अंदर दो चम्मच सॉल्ट डाल दो। Observe it minutely, repeat this with sugar sand का मतलब इन्होंने क्या किया है कि आप ना पहले सॉल्ट के साथ ये आ, मैंने आपको एग्जांपल दिया एक तो सॉल्ट वाला और रेत वाला, वही सब चीज़ें उन्होंने यहाँ की हैं और आपको ऑब्जर्व करना है कि कौन सा सॉल्यूबल है कौन सा इनसॉल्यूबल है। ठीक है, ये आप घर पे करके देख सकते हो। Removal of insoluble impurities, insoluble impurities को आप किस तरीके से रिमूव कर सकते हो। आई थिंक ये हम कल पढ़ेंगे क्योंकि ऑलरेडी बहुत लंबा हो गई है video, it's about to twenty minutes और आप बोर हो जाओगे अगर ज़्यादा पढ़ोगे तो। फिर मिलूँगी एक नई वीडियो में और इसका थर्ड पार्ट मैं कल अपलोड कर दूँगी और आप अच्छे से देखिएगा और इसको शेयर भी करिएगा। That's all, thank you.